आज का विषय है british east india company Bharat कैसे आई। अब ये जानने के लिए हमको ये समझने की ज़रूरत है कि वो वक्त लगभग 400 साल पहले जब ना कोई हवाई मार्ग हुआ करता था और ना ही कोई दूर संचार के साधन, तब इतने हज़ारों किलोमीटर का समुद्री मार्ग तय करके एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप तक आना और वहाँ अपना व्यापार करना, इसका क्या कारण रहा होगा। इसके लिए हम एक उदाहरण समझ लेते हैं। जैसे कोई व्यापारी व्यापार करता है और उसका व्यापार बहुत अच्छा चल रहा हो और वो बहुत धनी बनता जा रहा हो, तो ये स्वाभाविक ही है कि उसको देखकर आसपास के व्यापारी भी वो रास्ता ज़रूर अपनाना चाहेंगे जिससे वो भी उसी की तरह तरक्की करें। बस यही हुआ east india company के साथ। ये उस समय की बात है जब भारत के मसाले यूरोपीय देशों में बहुत पसंद किए जाते थे। उस समय यूरोप में सबसे वर्चस्व वाला देश इटली हुआ करता था। भारत से मिली काली मिर्च तो बहुत ही ज़्यादा पसंद की जाती थी। काली मिर्च की भारी खेप मालाबार से अदन की खाड़ी और फिर वहाँ से लाल सागर यानी रेड सी के ज़रिए मिस्र को जाती थी। मिस्र से यह भूमध्य सागर से होते हुए इटली तक पहुँचती थी। इस तरह भारत से पहुँचे हुए ये मसाले वहाँ के व्यापारी कई गुना दाम बढ़ाकर अपने पड़ोसी देशों को बेच दिया करते थे। उन्हीं देशों में से एक देश था पुर्तगाल। पुर्तगालियों को ये दाम बहुत ज़्यादा अखराते थे, क्योंकि पुर्तगाल भी एक ऐसा देश था जो दो तरफ से समुद्र से घिरा था, तो वहाँ पर अच्छे नाविकों की कोई कमी नहीं थी। उनमें से एक नाविक था vascodigama. Vascodigama जिसे कौन नहीं जानता। कहते हैं vascodigama ने भारत की खोज की। भारत की खोज सोचने में थोड़ा अजीब लगता है। भारत जो कि कई हज़ारों सालों से एक ऐसा भूखंड रहा है जिसे कभी किसी खोज की ज़रूरत नहीं थी। हाँ, vascodigama ने यूरोप को एशिया से जोड़ने वाला एक ऐसा समुद्री मार्ग ज़रूर दिया था जिससे एशिया और यूरोप के बीच व्यापार का रास्ता आसान हो गया। जबकि इससे पहले यूरोपीय देशों के लिए भारत एक पहेली जैसा था। vascodigama ने अपनी यात्रा पुर्तगाल के लिस्बन से 8 जुलाई चौदह सौ सत्तानवे में चार जहाज़ों, जिसमें 170 से ज़्यादा आदमी थे, के साथ शुरू की।
Vasco da Gama Cape of Good Hope Africa के दक्षिणी कोने से समुद्र के रास्ते होते हुए भारत के पश्चिम तट पर स्थित केरल के कालीकट पहुँचा। इस तरह यूरोपीय देश भारत आने लगे और अपने व्यापार को बढ़ाने लगे। चूँकि पुर्तगाली, Dutch और फ्रांसीसी ब्रिटेन से काफ़ी पहले ही भारत के साथ व्यापार करने लगे थे। अब जब ये व्यापारी भारत के साथ व्यापार करके सशक्त बनते जा रहे थे तो बस ब्रिटेन को भी लगा कि वो लोग भी यहाँ आएँ और व्यापार करें, क्योंकि उस समय अंग्रेज़ों का साम्राज्य हिचकोले खा रहा था। ब्रिटेन के कई बड़े व्यापारियों ने 10 अप्रैल पंद्रह में ईस्ट इंडिया कंपनी अनौपचारिक तौर पर स्थापित की। अब इस कंपनी में कोई अड़चन न आए, लिहाजा ब्रिटिश राजघराने से जुड़े आला अफसरों को भी इसमें हिस्सेदार बनाया गया। आखिरकार 31 दिसंबर 1600 में महारानी की मंजूरी के बाद इस कंपनी पर ब्रिटिश राजघराने की मोहर लगा दी गई। ईस्ट इंडिया कंपनी को इंडोनेशिया, दक्षिण अफ्रीका, भारत, चीन, बर्मा जैसे पूर्वी देशों में व्यापार फैलाने की अनुमति मिल गई। अब ईस्ट इंडिया कंपनी कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं थी, उसके पीछे ब्रिटेन की राजसी ताकतें खड़ी थी। सर थॉमस स्मिथ कंपनी के पहले गवर्नर बने। इसका मुख्यालय इंडिया हाउस लंदन में बना। ईस्ट इंडिया कंपनी का पहला पड़ाव भारत नहीं बल्कि इंडोनेशिया था। कंपनी के पाँच जहाज़ इंडोनेशिया के लिए 1601 में निकले। इसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी 1607 में दक्षिण अफ्रीका पहुँची। जब ईस्ट इंडिया कंपनी ने यहाँ पर अपने ऑफिस जमा लिए, तब उन्होंने भारत की ओर रुख किया और आखिरकार विलियम हॉकिंस के नेतृत्व में हेक्टर नाम का जहाज़ 24 अगस्त 1608 को सूरत के तट पर पहुँचा। उस समय भारत पर मुगलों का शासन था और जहांगीर तात्कालिक मुगल शासक थे। हॉकिंस व्यापार की नीयत से भारत आया था, इसीलिए उसने राजदूत के रूप में जहांगीर के दरबार में हाजिरी लगाई। भारत में व्यापार करने के लिए जहांगीर से अनुमति मिलना इतना आसान नहीं था, क्योंकि उस समय Dutch और पुर्तगाली अपने पांव जमा चुके थे। शुरू में जब अंग्रेज व्यापारियों ने जहांगीर के दरबार में हाजिरी दी तो उन्होंने यूरोप से लाई हुई वस्तुओं को तोहफे के रूप में जहांगीर को सौंपा। ये वस्तुएँ बहुत ही बेजोड़ और शानदार थी। भारत वैभव धन दौलत के मामले में तो बहुत आगे था, पर तरक्की के मामले में वो यूरोप से कहीं ज़्यादा पीछे था।
लिहाजा ये वस्तुएँ mughal शासकों को बहुत आकर्षित करती थीं। इसलिए mughal शासकों को मनाने का इससे आसान तरीका अंग्रेज़ों के लिए और कोई न था। इन सब चीज़ों से जहांगीर अंग्रेज़ों से खुश तो बहुत हुआ, लेकिन वो अंग्रेज़ों को भारत में व्यापार करने की अनुमति देने से हिचक रहा था, क्योंकि वो Dutch और पुर्तगालियों को नाराज़ नहीं करना चाहता था। आखिरकार काफ़ी वक्त के बाद अंग्रेज़ों को व्यापार करने की अनुमति मिल गई, लेकिन मामूली वस्तुओं की ही। अंग्रेज़ इससे निराश ज़रूर हुए, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। वो mughal बादशाह के साथ साथ अन्य राज्य रजवाड़ों को यूरोपीय बाज़ार से लाई गई चीज़ों से खुश करते रहते थे। एक बार जब इन सबको इन वस्तुओं की आदत पड़ गई तो अंग्रेज़ों का काम आसान होने लगा। आखिर उनका सब्र काम आया और अंग्रेज़ों को न केवल मनवांछित व्यापार करने की अनुमति मिली, बल्कि भारत में फैक्ट्रियाँ स्थापित करने की मंजूरी भी मिल गई। east इंडिया कंपनी ने अपनी पहली फैक्ट्री 11 जनवरी 1613 में सूरत में स्थापित कर ली। भारत की बेशकीमती संपदा जहाज़ों में भरकर यूरोप जाने लगी। यूरोपीय बाज़ारों और इंग्लैंड की फैक्ट्रियों में बना सामान भारत आने लगा। 1646 तक अंग्रेज़ों ने लगभग 23 फैक्ट्रियाँ स्थापित कर ली थी, जो भारत के ही कच्चे सामान को लेकर बनाई जाती थी। शुरू में तो ब्रिटिश फौजें ही समुद्र में उनके जहाज़ी बेड़ों की सुरक्षा करती थी, लेकिन बाद में कंपनी इस स्थिति में आ गई कि भारत में उनके जहाज़ों को उनकी प्राइवेट सेना ने संभाल लिया। जब औरंगज़ेब का शासनकाल था, तब अंग्रेज़ों ने उनसे बिना पूछे कुछ हिस्सों पर कब्जा कर लिया। इससे नाराज़ होकर औरंगज़ेब की सेना ने अंग्रेज़ों के दांत खट्टे ही नहीं किए, बल्कि उनको भारत से चले जाने का आदेश भी दिया था। पर अंग्रेज़ों ने माफ़ी मांगकर ज़्यादा कस्टम ड्यूटी देना शुरू कर दिया। इस तरह धीरे धीरे ईस्ट इंडिया कंपनी ने बड़े ही सुनियोजित ढंग से अपने आप को भारत में मजबूत किया। अंग्रेज़ों ने कच्चे माल की आपूर्ति और भारतीय बाज़ार में अपने सामान को बेचने के लिए कई बड़े भारतीय व्यवसायियों को अपने साथ मिला लिया। इस तरह ईस्ट इंडिया कंपनी में अंग्रेज़ों और भारतीय व्यवसायियों का गठबंधन बहुत कारागार साबित हुआ। कहते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी जितने साल भी भारत में रही, मुनाफे में ही रही। एक छोटी सी पूंजी के साथ भारत आने वाली कंपनी के बारे में कभी किसी ने नहीं सोचा होगा कि ये भारत में 200 सालों तक राज करेगी। आने वाले दिनों में अंग्रेज़ों ने भारत को गुलाम बना डाला, लेकिन यहाँ बात ईस्ट इंडिया कंपनी के भारत आने की है और भारत में अपने पाँव जमाने की हुई है, तो इस पर अपनी प्रतिक्रिया अवश्य भेजें।